नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वक्त Punjab में मतदान चल रहा है और इसी दौरान एक बड़ी खबर Punjab से निकलकर सामने आ रही है। वो ये है कि Bollywood एक्टर Sonu Sood की गाड़ी को जब्त कर लिया गया है, साथ ही उन पर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। वोटर्स हैं उनको पैसे बांटे हैं। बता दें कि मौके पर पहुंचे जो पुलिस है उन्होंने उनकी गाड़ी को जब्त कर लिया है और साथ ही Sonu Sood को वार्निंग देकर वहां से घर वापस लौटा दिया गया है। बता दें कि इस तरीके की जो खबरें निकलकर सामने आ रही है इसके तहत Sonu Sood एक पोलिंग बूथ के अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे और इसी दौरान उनकी कार जब्त कर ली गई और उन्हें घर भेज दिया गया और साथ ही उन्हें जिला पीआरओ प्रदीप सिंह Moga द्वारा वार्निंग भी दी गई और कहा गया कि अगर अगर वे घर से बाहर निकलेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो इस वक्त की बड़ी खबर है ये बता दें कि Sonu Sood के खिलाफ जो है इस तरीके से कार्रवाई की बात कही गई है। Sonu Sood के ऊपर गंभीर आरोप लगाए गए हैं। Sonu Sood जो है Moga में उनकी बहन इस वक्त चुनाव में है, कांग्रेस की तरफ से उतरी हुई है, Moga सीट से वो चुनाव लड़ रही है। चुनाव प्रचारक के तौर पर Sonu Sood अपनी बहन के लिए चुनाव प्रचार करते नजर आए और इसी दौरान Moga में ही इस तरीके के हालात उत्पन्न हुए, जिसके बाद इन्हें वार्निंग देकर वापस भेज दिया गया है और कहा गया है कि अगर ये घर से निकलते हैं तो इन पर कार्रवाई की जाएगी। आखिर क्या है ये पूरा मामला, इसके बारे में आपको जरा विस्तार से बता देते हैं। बता दें कि अभी तक की जो अपडेट है उसके अनुसार Punjab के 117 सीटों पर हो रहे मतदान को लेकर आयोग ने सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। चुनाव ऑब्जर्वर ने Moga में फिल्म अभिनेता Sonu Sood को गांव लड़के जाते समय रास्ते में रोक दिया। ऑब्जर्वर ने सोनू की गाड़ी जब्त कर उन्हें दूसरी गाड़ी में घर भेज दिया है और उन्हें घर में ही रहने के कड़े निर्देश जारी कर दिए हैं। इस कार्रवाई से बाकी प्रत्याशियों में मानो हड़कंप सा मच गया है और कांग्रेस की हालत इस वक्त काफी ज्यादा खस्ता नजर आ रही है। जहां पर Sonu Sood की एक ऐसी इमेज है कि उन्होंने काफी ज्यादा जो है समाज सेवा किया है, उन्होंने काफी जो उनका पीआर है उनका पीआर काफी ज्यादा स्ट्रांग तरीके से काम करता नजर आया था कोरोना के वक्त में। अब ऐसे में Sonu Sood की बहन Moga से खड़ी है और वहां पर Sonu Sood को वोट डलवाने के लिए मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए पहुंचना पड़ रहा है। यानी आप समझ सकते हैं कि Sonu Sood की बहन के हालात जब Punjab में ऐसे हैं तो कांग्रेस के और प्रत्याशियों के हालात Punjab में कैसे होंगे, जो साफ तौर पर दिखाती है कि Punjab की सत्तारूढ़ पार्टी कांग्रेस के हालात इस वक्त जो हो रहे चुनाव है उसमें काफी ज्यादा लचर है। यानी Punjab में कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है सत्तारूढ़ पार्टी कांग्रेस काफी ज्यादा कमजोर पड़ चुकी है और इसका प्रमाण जो है इसी से समझा जा सकता है कि Sonu Sood को इस वक्त आज मतदान हो रहा है और ऐसे में उन्हें निकलकर बाहर जो है मतदाताओं से बात करने की जरूरत पड़ गई, पैसे बांटने की जरूरत पड़ गई ताकि उनकी बहन को वोट डाले जा सके और उनकी बहन जीत सके। बता दें कि Akali Dal के पोलिंग एजेंट है दीदार सिंह, उन्होंने चुनाव आयोग से शिकायत की थी कि Sonu Sood मतदाताओं को प्रभावित कर रहे हैं। इसके बाद चुनाव आयोग की टीम ने Sonu Sood को फॉलो किया और आरोप जो है सही पाए जाने के बाद उनके खिलाफ कार्रवाई की गई।
आगे की कार्रवाई के लिए चुनाव आयोग को लिखा जा रहा है। वहीं सोनू पिछले कई दिनों से अपनी बहन के लिए प्रचार कर रहे हैं, जो कि कांग्रेस की तरफ से Moga सीट पर उम्मीदवार हैं। वहीं बता दें कि इसे लेकर Sonu Sood के जो है बयान निकलकर सामने आया। Sonu Sood की निजी गाड़ी को थाना सिटी वन में खड़ा कर दिया गया है। Sonu Sood का कहना है कि उन पर लगाए गए आरोप बेबुनियादी है, उन पर लगाए गए जो आरोप है पूरी तरह से गलत है। उन्होंने किसी भी तरह से मतदाताओं को प्रभावित करने की कोई कोशिश नहीं की थी। उन्होंने कहा, मैंने तो सिर्फ अपने समर्थकों से रिपोर्ट लेने के काम किया था, मैं अपने समर्थकों से रिपोर्ट ले रहा था। यहाँ पर साफ तौर पे आप देख सकते हैं कि समर्थकों से रिपोर्ट लेने का मतलब क्या है कि वोटर्स निकल रहे हैं और वो उनसे पूछ रहे हैं कि क्या आपने किसे वोट डाला है, आप मुझे समर्थन करते हैं, आपने किसी और को तो वोट नहीं डाल दिया। यहाँ पर Sonu Sood के जो बयान है काफी बेतुके नजर आए, लेकिन Sonu Sood का ये कहना है कि उनके ऊपर लगाए गए आरोप गलत है, उन्होंने किसी तरीके का कोई गलत काम नहीं किया है। वहीं आपको बता दें कि डिप्टी कमिश्नर हरीश नैयर का कहना है कि पूरे मामले की रिपोर्ट एसएसपी से तलब की गई है। इस बारे में प्रशासन का कहना है कि अगर आरोप सही पाए गए तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी। गौरतलब है कि आज सुबह से ही Sonu Sood और उनकी बहन Malvika Sood हर बूथ पर मतदाताओं से मिल रहे हैं। मालविका Moga सीट से चुनाव लड़ रही है और इस सीट भाजपा प्रत्याशी हरजोत कमल से मालविका का सीधा मुकाबला देखने के लिए मिलेगा। बता दें कि कुछ देर पहले जो है Sonu Sood का एक ट्वीट भी था, उन्होंने कहा था कि कई सारे जो अलग जो प्रत्याशी हैं, अदर कैंडिडेट्स जो हैं Moga कॉन्स्टिट्यूएंसी से, यानी Moga विधानसभा और जो सीट है वहां पर वो वोट्स खरीद रहे हैं और चुनाव आयोग कर उस पर इमीडिएट एक्शन लेना चाहिए। वहीं Sonu Sood को बता दें कि रंगे हाथ पकड़ा गया, जहां पर वो वोटर्स के बीच पैसे बांटते नजर आए थे, जिसके बाद उनकी गाड़ी जब्त कर ली गई है और उन्हें जो है एक तरह से अल्टीमेटम दिया गया है और उसके बाद उन्हें वापस भेज दिया गया और कहा गया है कि अगर वो घर से बाहर निकलेंगे तो उनके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाएगी। बता दें इसे लेकर लगातार जो है अब लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। रुद्रसेन गौतम करके एक Twitter हैंडल है, उन्होंने इसे ट्वीट करके कहा है कि Sonu Sood की गाड़ी जब्त, मॉडल थाना सिटी Moga में जब्त की गई गाड़ी पैसे के लेन देन के मैटर में जब्त गाड़ी। खबर है कि Sonu Sood को वार्निंग देकर पुलिस ने छोड़ा, लेकिन गाड़ी जब्त कर ली गई है, उन्हें दूसरी गाड़ी से भेज दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि इलेक्शन कमीशन का कहना था कि Sonu Sood और उनकी बहन मालविका जो है वो लोग हर जगह जो पोलिंग बूथ है वहां पर जा रहे थे और वो जो है मतदाताओं को प्रभावित करने की कोशिश कर रहे थे, जो साफ तौर पर दिखाया जा सकता है। ये कहा जा रहा है कि वो पोलिंग बूथ में Sonu Sood एंट्री करने की कोशिश कर रहे थे और इसी दौरान उनके कार को जब्त कर लिया गया और उन्हें घर भेज दिया गया है। तो ऐसे में बता दें कि ये बड़ी खबर निकलकर सामने आई थी। दरअसल Moga के चुनाव आयोग के निर्देशक पर Sonu Sood की गाड़ी को पुलिस ने सीज कर लिया था। Akali Dal के जो चुनाव आयोग से Sonu Sood को अपने बूथ के अलावा दूसरे बूथों पर जाने की शिकायत दर्ज करवाई थी, जिसके बाद उन्हें फॉलो किया गया और शिकायत जो आरोप थे उसे सही पाया गया, जिसके बाद उन पर कार्रवाई करते हुए उनकी जो गाड़ी है उसे सीज कर ली गई और दूसरे गाड़ी से उन्हें रवाना कर दिया गया। उन्हें साथ ही जो है वार्निंग दी गई। वार्निंग देकर ही कह सकते हैं उन्हें छोड़ दिया गया और कहा गया कि अगर वो घर से बाहर निकलते हैं तो उनके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि Sonu Sood के हालात जो है इस वक्त कैसे हो चुके हैं कि Sonu Sood अपनी बहन के लिए जहां पर एक तरफ प्रचार कर रहे थे, अब प्रचार के साथ साथ अपनी बहन को जिताने के लिए पैसे बांटने भी उन्होंने शुरू कर दिए हैं। और यही नहीं, आपको बता दें कि कई सारी और भी खबर आ रही है, कई जगह पे तो ऐसी भी खबरें आ रही है कि कांग्रेस बूथ कैप्चरिंग करने का भी काम कर रही है। कई जगहों पर जो है ये आपस में ही भिड़ते भी नजर आ रहे हैं। कांग्रेस पार्टी में तो दरार दिखती ही है, वैसे में कांग्रेस के कई सारे जो नेता है वो भी आपस में जब बूथ पर जा रहे हैं तो भिड़ रहे हैं। इस तरीके से बूथ कैप्चरिंग के मामले सामने आ रहे हैं। अब इस तरीके से Sonu Sood की गाड़ी को भी सीज कर लिया गया है, जो सच में ये बात बताता है कि किस तरीके से इस वक्त Punjab में सत्तारूढ़ पार्टी कांग्रेस के हालात है, क्योंकि उन्हें अपनी ही जीत पर काफी ज्यादा जो है संदेह है, उन्हें अपनी ही जीत पर काफी सारे सवाल खड़े कर दिए हैं, क्योंकि कांग्रेस अपनी जीत को लेकर बिल्कुल भी कॉन्फिडेंट नहीं है, काफी इनसिक्योर नजर आ रही है और उनकी इनसिक्योरिटी इसी से दिख रही है कि उन्हें वोटर्स प्राप्त करने के लिए बूथ कैप्चरिंग और पैसे बांटने जैसे काम करने पड़ रहे हैं, वोट खरीदने जैसे काम करने पड़ रहे हैं, जो साफ तौर पर दर्शाता है कि Punjab में कितनी लचर हो चुकी है सत्तारूढ़ पार्टी कांग्रेस। चरणजीत सिंह चन्नी जो बड़े बड़े बयान देते नजर आते हैं, अब इस तरीके की जो मामले निकलकर सामने साफ तौर पर दर्शाते हैं कि इस वक्त Punjab में सत्तारूढ़ पार्टी कांग्रेस के हालात कैसे हैं और कौन से नंबर पर इस वक्त जो कांग्रेस है वो Punjab के इस चुनाव में स्टैंड कर रही है, जहां पर एक तरफ सभी नेता बड़े दावे कर रहे हैं कि कांग्रेस का इस बार सफाया हो जाएगा Punjab से, Punjab की जनता जो है उन्हें नकार देगी क्योंकि इनकी सत्ता में किसी भी तरीके की कोई डेवलपमेंट नहीं हुई, गरीबी के में जो युवा है चले गए, इंडस्ट्री भाग गई, युवाओं को नौकरी नहीं मिले, बेरोजगारी बढ़ गई, जो लेबर्स थे उनको उनको जो है उनका ख्याल नहीं रखा गया, जो गरीब थे और भी ज्यादा गरीब हो गए और इस तरीके के कई सारे मुद्दे हैं जिसे उठाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इस बार जो है परेशानी कांग्रेस के लिए बढ़ जाएगी और कांग्रेस का सफाया होने वाला है। और कहीं ना कहीं कांग्रेस भी इन बातों को बड़ी गंभीरता से समझ पा रही है और यही कारण है कि इतनी इनसिक्योर हो चुकी है अपनी जीत को लेकर कि अब पैसे बांटने, बूथ कैप्चरिंग जैसे काम करने आप उतारू हो चुकी है। अब ऐसे में आपको बता दें कि लोगों का जो जमावड़ा, लोगों की जो भीड़ है, काफी लोग उत्साह से Punjab में इस वक्त Voting करते नजर आ रहे हैं। BJP की तरफ जो है लहर नजर आ रही है। कैप्टन Amarinder Singh का भी ये कहना है कि इस बार जो है BJP जो है इस वक्त Punjab चुनाव जीत रही है। तो ऐसे में आपको बता दें कि ये बड़ी आपको बता दें कि खबर है जहां पर Sonu Sood की गाड़ी को सीज कर लिया गया है और वार्निंग के साथ उन्हें छोड़ दिया गया है कि वो वापस से जो है अपने घर से नहीं निकलेंगे। तो ऐसे में ये इस पूरे मामले पर Sonu Sood की गाड़ी सीज होने और Sonu Sood को मिले वार्निंग पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।